नमस्कार दोस्तो, यूपीतर का चैनल एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत करता है दोस्तो, आज हम आपको बताएंगे लखनव प्रियागराज हाईवे स्थित बच्रावा से 16 किलोमीटर दूर शिवगड के बारी में जोकि एक छोटी से फिल्म सिटी भी है कहने को तो यह एक ब्लॉक है, लेकिन इसकी सक्षियत बहुत उची है क्योंकि इसकी चर्चे मुंबई जैसे शहर में भी होते हैं ये छोटा सा चेतर बहुत ही सुन्योजित धंक से विवस्थत है शिक्षा के चेतर में भी ये बहुत आगे है क्योंकि जहां एक ओर केंद्री विद्याले बच्चों का सुनहरा भविश बना रहे हैं, वही यूपी में अपनी पहचान रखने वाला एक्री कल्चर का बेस्ट कॉलेज बर्खंडी और ITI इंडस्ट्रिल ट्रेनिंग इंस्टिटूट भी यही परिस्तित हैं। और भी बहुत सी फैसिलिटीज हैं अपर, जैसी कि कुछ अच्छे ब्राइवेट स्कूल, गर्वर्मेंट हॉस्पिटल्स और यहां के बच्चे किसी भी प्रकार के खेल छेतरों से अख्यान न रहें, इस वज़े से राजा साहब ने इस टेडियम बनवाया, जहां पर क्रिके होकी, फुटबॉल जैसे खेल और समय सन्वे पर टूनामेंट भी होते रहते हैं, तो दोस्तों शिवगण आएं और यहां के रजवाडों के वारे में आपको न बताएं, ऐसा हो नहीं सबता, क्योंकि आज इसका इतना नाम रजवाडी की वज़े से ही है, 1942 में राजा बरगंडी महीश प्रताब सिंग ने इटालियन मार्बल से लैश जैपुर के महान कारगिरों से महीश प्रिलास पैलेस बनवाया, यह जिसे शिवगण के राजा साहब की कोठी कहते है, यह बेहत खुबसूरत वा मनमोह कोठी है, यह कोठी यूपी के छे महलो हर इटेज लिस्ट में शामिल है, आज इसकी खुबसूरती की वज़े से यहां आए दिन किसी न किसी फिल्म की शूटिंग होती रहती है, तो आप सोच रहे होंगे मोमे में शिव करके चर्ची, छोटी फिल्म सिटी, तो हाँ यह सच है, क्योंकि सनोज मिश्रा, जोकि एक बह बहुत ही पॉपलर फिल्म मेकर है, वो यहीं से ब्लॉग करते हैं, और यहां पर बहुत से फिल्म की शूटिंग हो चुकी, जैसे बॉलिवोड और भुश्पूरी, बॉलिवोड की बात करेंगे, तो आप सोच में पढ़ जाएंगे, तो ज्यादा सोचना नहीं है, नहीं आ सकता, तुम रेड मारने आएंगे, तो डिक बोतल है, ताय ताजा फुला है, थोड़ा तो सूर रहेगा, साथ साल में उन्चास पर ट्रांसफर हुआ है, जब तक मेरा पचास भी बार ट्रांसफर नहीं हो जाता, इस शूर की आतर ड़ीजे, खाली हाथ जाओगे, म मुझे, कुछ नहीं निकल रहा है, खाली पसीना निकल रहा है, निकलेगा, पूरा 420 करोड रुपे निकलेगा, सैफ अली खान की बुलेट राजा और जबड़िया जोड़ी जैसी फिल्म यहीं बने है, तो आप भी आईए, कभी शिवकर, और चैनल को लाइक शेयर और सब स्क्राइब करना ना भूलेगा, धन्यवाद